Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो लास्ट वीडियो में आपके पास हमने मैट्रिक्स के बारे में पढ़ा। मैट्रिक्स में आपके पास हमने उसका इंट्रोडक्शन, उसके टाइप्स, उन पर लगने वाला ऑपरेशन और जो हम पढ़ रहे हैं आपके पास वो है Transpose Matrix. इससे पहले वाला वीडियो में मैंने आपके पास इसका इंट्रोडक्शन दे दिया है, थोड़ा सा इसका रिकॉल करेंगे। अगर आपको डिटेल में पढ़ना तो मैं उसका जो आपके पास वीडियो की आपके पास वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा आपके पास, ठीक। तो देखिए आपके पास तो Transpose Matrix में हम आपके पास क्या क्या पढ़ा, देखो आपके पास सिंपल सबके पास कि Transpose Matrix जो होता है, अगर कोई आपके पास मैट्रिक्स है A equal to A I J, जो कि एम क्रॉस एन का क्या है, दिया हुआ मैट्रिक्स है, ठीक। अगर ये दिया हुआ आपके पास मैट्रिक्स है तो इसके लिए इसका जो ट्रांसपोज होगा उसको डिनोट करते हैं ए डैश या ए की पावर टी, और ये इक्वल टू होता है ए जे आई, और इसका ऑर्डर होता है N cross M. By interchanging ये आपके पास क्या कहलाएगा, Transpose Matrix कहलाएगा, ठीक है। ये तो कहला रहा है आपके पास Transpose Matrix कहलाएगा उसका, ठीक है। पर प्राप्त कैसे करेंगे वो इंपॉर्टेंट आपके पास है। हम करेंगे interchange, interchange rows and columns. हम आपके पास रो और कॉलम को क्या करते हैं, आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, तो हमें क्या प्राप्त हो जाता है आपके पास, सीधे सीधे आपके पास किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज मिलता है। जैसे एग्जांपल मैंने आपको बताया, आपके पास एग्जाम्पल के रूप में मैंने कहा अगर कोई मैट्रिक्स है ए इस प्रकार से, जो कि टू क्रॉस थ्री का है, अगर मैं इसकी रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दूं, मतलब आपको इस प्रकार से इंटरचेंज का साइन है ये डबल हेडेड, ठीक है, ये डिनोट कर रहा है interchange of row and columns, ठीक। तो इस टाइम पर हमको क्या मिल जाएगा, ए डैश को या ए की पावर टी। करना क्या, इंटरचेंज, जो रो है वो अब कॉलम बन जाएंगे। देखो पास जो पहली रो थी आपके पास ए बी सी, वो कॉलम बन जाएगी तो हो जाएगी ए बी और सी, और जो दूसरी रो थी वो दूसरा कॉलम बन जाएगी डी ई और एफ। तो अपने आप ही अगर आप गौर से देखो, जो इसका जो फर्स्ट कॉलम था वो फर्स्ट रो बन गई है, इसी प्रकार से दूसरे जो कॉलम था वो दूसरा रो, और जो तीसरा कॉलम था वो तीसरी रो बन गई। ये आपके पास अपने आप ही क्या जाएगा थ्री क्रॉस टू का। तो ये आपके पास मैंने आपको बताया इससे पहले आपको, ठीक। फिर इसके बाद हमने बताया Symmetric, Symmetric Matrix. अगर किसी मैट्रिक्स के लिए उसका ट्रांसपोज उसी के बराबर हो जाता है, ट्रांसपोज क्या हो जाए, यानी ए जे आई जो है वो इक्वल टू क्या हो जाए, ए आई जे। तो इस टाइम पर मैट्रिक्स क्या कहलाएगा। अब और ऐसा आपके पास क्या है कि ऐसा केवल किसके लिए होने वाला है, where A is any square matrix. ये क्या है, कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, तो उस टाइम पर मैट्रिक्स क्या कहलाता है, Symmetric. और ऐसे आपके पास था Skew Symmetric, Skew Symmetric, ठीक, लगभग लगभग ऐसे ही है, वो भी आपके पास स्क्वायर मैट्रिक्स ही होगा। और उसके लिए उसके कंडीशन है कि ए का जो ट्रांसपोज होगा वो माइनस ऑफ ए के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? माइनस ऑफ ए। इसका मतलब है कि ए जे आई जो होगा वो minus of A I J, या सिंपली इसको अंदर भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो इस प्रकार से होता है। अगर किसी स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए, ये दोनों ही स्क्वायर मैट्रिक्स का केस है, ठीक है, अगर किसी स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए उसका जो ट्रांसपोज है वो ए के बराबर हो जा रहा है तो हम कहेंगे आपके पास क्या है कि वो Symmetric, हिंदी में कहते हैं इसे समित, समित आव्यूह। और इससे ये आपके पास अगर उसका ट्रांसपोज उसके माइनस के बराबर हो रहा है, माइनस ऑफ ए के बराबर हो रहा है, तो इस टाइम पर क्या कहते हैं विषम समित। तो बाकी तो आपके पास मालूम है। तो ये समित और विषम समित था, और साथ में कुछ प्रॉपर्टीज लिखाई थी जो आप इजीली समझ सकते हो। बस मैं आपके पास इसका लिंक भी आपके पास उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालने वाला हूँ इस वीडियो के, तो आप इजीली उस लिंक में जाके उस वीडियो को दोबारा देख सकते हो, ठीक है। तो इस प्रकार से, या आपने अपने अगर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया तो आप इजीली उसमें प्लेलिस्ट है मैट्रिसेस, उसमें आपके पास जाके पूरा चैप्टर जो है उसको आप अपना कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हो, ठीक। तो देखो आज जो मैं बताने वाला हूँ वो है इस पर आधारित कुछ आपके पास Theorems हैं, वो थ्योरम आपको बताने वाला हूँ बस, ठीक। तो जो फर्स्ट थ्योरम आपको बता रहा हूँ, देखो बस क्या है, if A be any square matrix, मान लो कि, कि आपके पास क्या है, ए क्या कोई वर्ग आव्यूह है, ठीक है, और उसके लिए ए डैश है, ए की पावर टी क्या है उसका परिवर्त आव्यूह। ए के लिए आपके पास ए डैश लिखो चाहे ए की पावर टी लिखो, बात एक ही आपके पास है। तो एक ए डैश आपकी बुक में ज़्यादा नोटेशन आपके पास में ए डैश है तो ए डैश का ही निरूपण हम ज़्यादा करने वाले हैं, इसी को नोटेशन के रूप में यूज़ करने वाले हैं, इसका यूज़ कम करेंगे, ठीक है। तो आपके पास अगर ए आपके पास कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है और ए डैश उसका कोई ट्रां, उसका Transpose Matrix है, तो उसके लिए हमेशा ए प्लस ए डैश, ध्यान रखना कि ए प्लस ए डैश मतलब एक नया मैट्रिक्स होगा ना, वो एक समित होगा, समित मैट्रिक्स आव्यूह यानी Symmetric मैट्रिक्स, और ए माइनस ए डैश जो होगा वो क्या होगा, विषम समित यानी Skew Symmetric होगा। अब इस थ्योरम को हम प्रूफ करते हैं, देखिए एक बार। तो सबसे पहले मैं पास प्रूफ करने में सबसे पहले जो दिया हुआ है उसके हिसाब देखो, मुझे प्रूफ करना है कि ए प्लस ए डैश क्या है, Symmetric. तो पहला आपके पास जो मैं प्रूफ कर रहा हूँ वो है कि A plus A dash is symmetric, इसको Symmetric प्रूफ करना है आपको, ठीक है। अब आपको मालूम है Symmetric होता क्या है, हमको मालूम है कि ए डैश इक्वल टू अगर ए होता है तब क्या कहलाता है, then A is Symmetric कहलाता है। क्या कहलाता है, Symmetric कहलाता है। तो अगर आप मुझे ए प्लस ए डैश को अगर Symmetric प्रूफ करना है तो यानी इसका जो परिवर्त होगा वो क्या होगा, इसके बराबर ही आना चाहिए, ठीक है। तो मैं इसको प्रूफ करता हूँ, देखो then मैं सबसे पहले निकालता हूँ ए प्लस ए डैश का होल डैश, ये इस प्रकार से, ठीक है। तो मैंने आपको परिवर्त के कुछ गुण पड़े आपके पास। देखो तो मैंने आपको बताया था कि ए प्लस बी का होल डैश इक्वल टू होता है A dash plus B dash. तो वही जब मैं अप्लाई इसमें करूँगा तो ये हो जाएगा A dash plus A dash का होल डैश। इसके अतिरिक्त हमने पढ़ा है कि द्विपूरक यानी डैश डबल डैश लगाएंगे तो आपके पास क्या मिलता है दोबारा से ए, तो मुझे क्या मिल रहा है ए डैश प्लस ए प्राप्त हो रहा है, या simply A plus A dash प्राप्त हो रहा है। तो मैं, मुझे क्या प्राप्त हुआ देखो, मैंने पता लगाया कि ए प्लस ए डैश का होल डैश इक्वल टू क्या हो रहा है ए प्लस ए डैश, यानी वो स्वयं ये जो मैट्रिक्स है ये स्वयं के उसका परिवर्त उसी के बराबर आ रहा है। ठीक है, बस सिंपल सा है कि ए प्लस ए डैश का जो ट्रांसपोज आ रहा था, ए प्लस ए डैश का जो ट्रांसपोज आ रहा था दोबारा के दोबारा क्या आ रहा है वो स्वयं आ रहा है। इसका अर्थ क्या हो गया, so A plus A dash is symmetric. तो मैंने ये प्रूफ कर दिया कि आपके पास क्या है ए प्लस ए डैश क्या है Symmetric. अगर आपके पास कहा जाए, अब इस पर एक क्वेश्चन बनता है आपके पास, देखिए अगर आपको कहा जाए कि एक Symmetric मैट्रिक्स बनानी है आपको, क्या बनानी है Symmetric मैट्रिक्स, तो आप किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स को उसके ट्रांसपोज के साथ जोड़ दीजिए। जब भी हम किसी स्क्वायर मैट्रिक्स को उसके ट्रांसपोज के साथ जोड़ेंगे तो हमेशा क्या होगी, एक Symmetric मैट्रिक्स बन जाएगी। ठीक है, तो सब आपके पास क्वेश्चन आ सकता है कि भाई आपके पास एक मैट्रिक्स का निर्माण कीजिए, कंस्ट्रक्ट कीजिए एक मैट्रिक्स जो क्या हो Symmetric हो, तो कैसे करेंगे, हम अपनी तरफ से एक कोई स्क्वायर मैट्रिक्स ले लेंगे किसी भी कोटि का, द्वितीय तृतीय कुछ भी, ठीक है, और उसमें उसका क्या कर देंगे, परिवर्त को जोड़ देंगे, यानी उसके ट्रांसपोज को जोड़ देंगे, तो हमेशा ए प्लस ए डैश क्या मिलता है, हमेशा सममित आव्यूह प्राप्त हो, यानी आपके पास क्या मिल गया ए प्लस ए डैश क्या हो गया Symmetric हो गया, मैंने आपको प्रूफ कर दिया। अब मैं दूसरा पार्ट प्रूफ करता हूँ, देखिए अब मुझे सिद्ध करना है कि ए और ए डैश के लिए ए माइनस ए डैश क्या होने वाला है, विषम समित होने वाला है। क्या होने वाला है, विषम समित। तो पहले मुझे देखना पड़ेगा कि विषम समित यानी Skew Symmetric होता है क्या। आपको पता है, देखो अगर किसी मैट्रिक्स के लिए उसका परिवर्त क्या हो जाए, उसके माइनस ए के बराबर जाए, उस टाइम पर ए क्या कहलाता है, ये कंडीशन है आपके पास, if A dash equal to minus A तो ए कहलाता है Skew Symmetric. यानी कोई भी आव्यूह आपके पास विषम समित कहलाएगा, जिसको हमको यहाँ पर प्रूफ भी करना है, इस आव्यूह को क्या प्रूफ करना है, इसको यदि उसका जो परिवर्त होगा वो क्या होगा, माइनस ए, यानी माइनस ऑफ ए के बराबर आए तो उस टाइम पर ए क्या कहलाता है, Skew Symmetric. इसका यूज़ करने वाला मैं इस वाले का। तो मुझे सिद्ध क्या करना है, मुझे प्रूफ करना है कि ए माइनस ए डैश क्या है, Skew Symmetric. तो उसको प्रूफ करने के लिए मैं क्या करूँगा, उसके परिवर्त को निकालूंगा, मतलब उसके डैश को निकालूंगा। तो ए माइनस ए डैश का होल डैश निकालते हैं। तो जैसे मैंने इससे पहले पार्ट में क्या था कि ये दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा तो जाएगा ए डैश माइनस ए डैश का होल डैश। अब मुझे मालूम है किसी भी आव्यूह के लिए परिवर्त का अगर परिवर्त करें दोबारा से ए मिल जाएगा, यानी ए डैश माइनस ए हो जाएगा। और इसमें अगर मैं माइनस उभयनिष्ठ ले लूँ तो ये मिल रहा है ए माइनस ए डैश, तो ये हो गया ए माइनस ए डैश का होल डैश। देखो ये क्या हो रहा है, इस ये जो आव्यूह था ए माइनस ए डैश, थोड़ा सा ध्यान देना, ए माइनस ए डैश जो मैट्रिक्स होगा उसका जब मैं ट्रांसपोज ले रहा हूँ, उसका जब मैं ट्रांसपोज ले रहा हूँ तो वो उसके बराबर नहीं हो रहा है, उसके माइनस के बराबर हो रहा है, कि उसके, उसके माइनस के बराबर। तो इसका एक ही आपके पास रिजल्ट आता है, यानी A minus A dash is skew symmetric. तो मैं इसको लिख सकता हूँ कि ये क्या है, Skew Symmetric आपके पास है, आपके पास, ठीक। तो अब आपके पास दो कॉन्सेप्ट यूज हो गए आपके पास, ठीक है। तो इसको याद रखना आपके पास, अभी आपके पास हमेशा याद रखना, if A be any square matrix, अगर कोई आपके पास ए कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है तो उसके लिए हमेशा A plus A dash is symmetric और A minus A dash is skew symmetric. तो ये जो आपके पास जो दो मैट्रिक्स मिलेंगी वो क्या होंगी, एक तो होगा आपके पास Symmetric यानी सममित आव्यूह और एक होता है आपके पास विषम सममित आव्यूह। तो ये इस प्रकार से आपके पास जो कॉन्सेप्ट बना है यही मेन आपके पास है। इसके बाद जो अगली जो थ्योरम है वो इसी पे आधारित होने है। तो कई बार आपका क्वेश्चन आ सकता है कि भाई एक Skew Symmetric और एक Symmetric मैट्रिक्स बनाइए, तो आप क्या करोगे, आप अपनी तरफ से एक कोई स्क्वायर मैट्रिक्स ले लोगे और उसके बाद उनके लिए आप ए प्लस ए डैश निकालेंगे तो वो Symmetric कहलाएगा, और ए माइनस ए डैश निकालेंगे तो क्या कहलाएगा, वो Skew Symmetric कहलाएगा, ठीक है। तो जो अगली जो थ्योरम आपके पास है वो इसी पे आधारित आपके पास है। तो मैं उसका ज़्यादा कुछ नहीं, केवल स्टेटमेंट लिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। देखो पास किस प्रकार से। तो आपके पास जो दूसरी जो थ्योरम आपके पास है वो पहले थ्योरम पे ही आधारित आपके पास। देखो थ्योरम आपके पास कहते हैं, आपके पास एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, कोई भी वर्ग आव्यूह जो है कैन बी एक्सप्रेस्ड एज, किसको, उसको हम किस रूप में व्यक्त कर सकते हैं, can be express as sum of, योग के रूप में, ठीक है, of symmetric and skew symmetric matrix. अब ध्यान देना कि आप किसी भी वर्ग आव्यूह को, कोई भी आपके पास ए टू जेड कुछ भी वर्ग आव्यूह आपके पास कुछ भी हो, उसको क्या कर सकते हो, एक सममित और एक विषम सममित आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए देखो मैंने कहा, मान लो पर इसके प्रूफ में देखो पर मैंने माना let इसको प्रूफ करो, मैंने मान लिया let A be any square matrix, क्या मान लिया ये कोई क्या है, स्क्वायर मैट्रिक्स है। तो इसको मैं देखो कैसे लिख सकता हूँ, देन मैंने इसको क्या लिखा, मैंने इसको दो आव्यूह के योगफल के रूप में व्यक्त किया, तो कुछ इस प्रकार से लिखा मैंने, ए इक्वल टू लिखा मैंने one upon two A plus A dash minus one upon two A minus A dash. थोड़ा ध्यान देना, मैंने इसको इस रूप में व्यक्त किया। अगर मैं सिंप्लीफाई करूँगा इसको तो ये हाफ ए होगा plus half A dash minus half आपके पास ये और आपके पास देखो ये प्लस यहाँ पर, ठीक है, प्लस और प्लस, क्योंकि हमको सम ऑफ Symmetric, अब देखो मैंने इसको half A plus A dash plus half of A minus A dash के रूप में व्यक्त किया, तो हाफ ऑफ ए डैश यहाँ से और हाफ ऑफ ए डैश जब सिंप्लीफाई करो तो कैंसिल हो जाएगा, तो मिल रहा है half of A plus half of A मतलब ए के पास, ठीक है, इस रूप में व्यक्त किया है। तो मैंने इसको इस रूप में व्यक्त किया, तो इसमें एक चीज़ आपके पास है, देखो वेयर ये एक क्या है, मैंने आपको इससे पहले थ्योरम बताया था, ये क्या है आपके पास एक समित आव्यूह और ये क्या है विषम समित, और उसको अगर कांस्टेंट से गुणा भी कर देंगे तब भी क्या होगा, आपके पास वो एक समित आव्यूह के रूप में ही व्यक्त होने वाला आपके पास है। तो देखो यानी पास जहां आपके पास where one upon two A plus A dash equal to P, और ये आपके पास कहलाएगा Symmetric मैट्रिक्स, ये कहलाएगा Symmetric मैट्रिक्स। और ऐसे ही one upon two A minus A dash equal to मैंने लिख दिया क्यू, क्यू मैट्रिक्स है, इसे कहेंगे बस Skew Symmetric मैट्रिक्स। तो इस प्रकार से हम किसी भी आव्यूह को, किसी भी वर्ग आव्यूह को एक सममित और एक विषम समित के योगफल के रूप में व्यक्त कर सकते हैं आपके पास, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था ए प्लस ए डैश क्या था, ये आपके पास हमेशा क्या होता है, सममित होता है, Symmetric है। और ये जो मैंने आपको बताया था इससे पहले थ्योरम में वो क्या था, Skew Symmetric. तो हाफ तो केवल आगे से कांस्टेंट मल्टीप्लाई में आपको उसका ज़्यादा असर पड़ेगा ना उसकी, उसके नेचर में, तो ये आपके पास हाफ से गुणा करके भी क्या हो जाएगा, ये भी क्या होगा Skew Symmetric और ये क्या होगा Symmetric. तो ये दो आपके पास थ्योरम थी, आपस में को रिलेटेड है। आपके पास देखिए अगर आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए आपके पास, तो उसके लिए ए प्लस ए डैश हमेशा Symmetric और ए माइनस ए डैश क्या होता है, Skew Symmetric होता है, जिसकी मदद से हम आपके पास ईजिली आपके पास आ, किसी भी और उसके बाद ये तो पहले थ्योरम थी, उसके आधार पर ही हमने किसी वर्ग आव्यूह को हम एक सममित और एक विषम समित के योगफल के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। कैसे लिखेंगे, one upon two A plus A dash निकाल लीजिए तो आपके पास समित मैट्रिक्स हो जाएगा, यानी समित आव्यूह, और ए माइनस ए डैश का हाफ करेंगे तो आपके पास क्या मिल जाएगा, विषम समित यानी Skew Symmetric मैट्रिक्स मिल जाएगा। तो ये दो आपके पास थ्योरम है आपके पास ट्रांसपोज पर आधारित। और इसके बाद आपके पास सीधे आपके पास क्वेश्चन देखेंगे आपके पास exercise के, तो सिंपली क्वेश्चन आपके पास है, ज़्यादा आपके पास कोई दिक्कत होगी नहीं इस exercise में आपके पास, ठीक। तो देखिए आपके पास क्वेश्चन आपके पास exercise से।
अब एक्सरसाइज क्वेश्चन देखो बस दूसरा क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन मैं इसलिए बता रहा हूँ, पहला क्वेश्चन सिंपल ही है, सिर्फ केवल परिवर्त निकालना है, आप इजीली निकाल सकते हो। मैंने एज ए एग्जाम्पल भी आपको बता रखे हैं आपके पास, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो, ठीक। तो परिवर्त निकालते कैसे आपको बता दिया गया, बस इन क्वेश्चनों के दौरान भी हम परिवर्त ही निकालने वाले हैं, ठीक है। तो देखो आपके पास दो मैट्रिक्स दिए हैं ए और बी, दोनों ही क्या है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, तृतीय कोटि है, यानी थर्ड ऑर्डर क्या है, स्क्वायर मैट्रिक्स। आपको इनके लिए दोनों वेरीफाइड करना है, ये दो आपके पास जो इसकी प्रॉपर्टी थी तो वो आपके पास वेरीफाई करनी है। तो मैं एक बता दूंगा, दूसरा भी आप कर लोगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखो वेरीफाई करते हैं। For given matrices A and B, जो दो मैट्रिक्स ए और बी दिए उनके लिए हम निकालेंगे। सबसे पहले ए डैश और बी डैश निकाल लेते हैं। तो ए डैश मैंने कहा था यानी ए का परिवर्त, यानी कैसे निकालते हैं आपको मालूम है, जो रो है उनको कॉलम बना देना, तो अपना भी कॉलम क्या हो जाएंगे, रो बन जाएंगे। देखो पहली रो ये है तो उसको पहला कॉलम बनाना ही हो जाएगा माइनस वन टू और थ्री। फिर दूसरी जो रो है उसको दूसरा कॉलम यानी फाइव सेवन नाइन, और ऐसे ही तीसरे कॉलम के साथ भी करेंगे तो टू माइनस वन और वन। तो इस प्रकार से आपके पास, ठीक है। तो एक चीज़ आपके पास होता है, देखो जब भी हम ट्रांसपोज निकालते हैं ना, तो अगर आपके पास ये तो आपके पास ठीक है, अगर वो स्क्वायर मैट्रिक्स है तो स्क्वायर मैट्रिक्स में अगर आप गौर से देखो जो इसके जो डायगोनल के एलिमेंट हैं उनकी स्थिति कहीं पर चेंज नहीं हुई, बाकी की तो स्थिति चेंज हो गई है पर डायगोनल के एलिमेंट की चेंज नहीं है, वो अपनी जगह पर ही होने वाले हैं बस, ठीक है। तो इस प्रकार से ये ए डैश हो गया, और ऐसे ही अगर हम कहें बी डैश निकालें तो बी डैश आपको मालूम क्या हो जाएगा, देखिए माइनस फोर, पहली पंक्ति पहला कॉलम बन जाएगी तो हो जाएगा वन माइनस फाइव। इसी प्रकार दूसरे के लिए वन टू और ज़ीरो, और तीसरे के लिए हो जाएगा वन थ्री और वन। तो ये मैंने इस प्रकार से दोनों के ही ट्रांसपोज निकाल दिए, ठीक। तो सबसे पहले देखो एल एच एस जो पहला पार्ट है उसके लिए आपके पास हम वेरीफाइड कर रहे हैं ए प्लस बी का whole dash equal to A dash plus B dash. तो जो एल एच एस है उसके लिए पहले मुझे ए प्लस बी भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। क्या निकालना पड़ेगा, ए प्लस बी। तो मैं ऐसे पहले निकालता हूँ, इसमें एल एच एस लिखने पहले ए प्लस बी लिख लेते हैं। ए प्लस बी मतलब दोनों का एडिशन, जिसका दोनों मैट्रिक्स जो दिए हुए उनके, इसके साथ जोड़ना है बी को, तो बी था minus four one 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 two और थ्री माइनस फाइव जीरो और वन। यहाँ पर आपके पास एडिशन का आपके पास थोड़ा सा रिवीजन भी आपके पास हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार से ए प्लस बी है। तो देखो जोड़ेंगे तो क्या होता है आपको मालूम है, क्या जोड़ते हैं, संगत अवयव जुड़ जाते हैं आपके पास, ठीक है। तो जब मैं इसको जोड़ रहा हूँ तो minus one plus minus four हो गया minus five, two plus one हो गया थ्री, बस, ठीक। और इसी प्रकार से थ्री प्लस माइनस फाइव करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू, ये आपके पास ए प्लस बी आपके पास आ रहा है, ठीक है। फाइव प्लस वन हो गया सिक्स, सेवन प्लस टू हो गया नाइन, नाइन प्लस जीरो हो गया नाइन। इसी प्रकार से minus one minus two plus one करेंगे तो minus one, one plus three करेंगे तो फोर और वन प्लस वन करेंगे तो टू। तो ये मिल गया ए प्लस बी। तो ये ए प्लस बी है, तो पहले हम निकालेंगे एल एच एस के लिए मुझे निकालना है ए प्लस बी का होल डैश। तो देखो क्या प्राप्त होता है। तो एल एच एस में आपके पास है ए प्लस बी का होल डैश। तो मैंने ये ए प्लस बी निकाला तो उसे क्या निकालना है, डैश। तो डैश निकालना हमको आता है, डैश कैसे निकालते हैं आपको मालूम है। इसकी जो पंक्तियाँ वो कॉलम बन जाएंगी, यानी minus five three minus two, ये हो जाएगा six nine nine minus one four two. तो ये मुझे मिल गया ए प्लस बी का whole dash L H S के रूप में। अब जब आर एच एस की बात करें तो आर एच एस में आपके पास था A dash plus B dash, और ए डैश और बी डैश आप पहले से निकाल चुके हो। इसके अनुसार ए डैश आपके पास minus one five minus two, ठीक, और टू सेवन वन और थ्री नाइन वन, ये था A dash. Plus B dash, B dash भी हमने शुरू में निकाले थे, बस था माइनस फोर वन वन, और ऐसे ही वन टू और थ्री, और था आपके पास माइनस फाइव ज़ीरो और वन। तो ये आपके पास ए या आर एच एस के लिए मैं निकाल रहा हूँ A dash plus B dash. तो देखो इसको जब सॉल्व करेंगे तो दो मैट्रिसेस तो है, उनको जोड़ना तुमको आता है, तो जोड़ेंगे तो क्या मिल रहा है आपके पास, देखो minus one plus minus one हो गया माइनस फाइव, सेम एलिमेंट आ गया, ठीक। फाइव प्लस वन मतलब सिक्स, और ऐसे ही minus one sorry minus two plus one करेंगे तो माइनस वन। तो देखो इसकी और इसकी पहली पंक्ति सेम आ गई। अब देखो जैसे थ्री प्लस वन मतलब बस टू प्लस वन मतलब थ्री, फिर आपके पास सेवन प्लस टू हो गया नाइन और वन प्लस थ्री हो गया फोर, तो दूसरी पंक्ति भी सेम। ऐसे ही आपके पास जब सिंप्लीफाई करते ही हो जाएगा माइनस टू नाइन और टू। तो ये मुझे A dash plus B dash का मान निकाला आपके पास, आपको क्लियरली आपके पास दिख रहा है कि ए प्लस बी का होल डैश भी प्राप्त हुआ आपके पास minus five six minus one three nine four minus two nine two, और यही मान किसका मिला है, A dash plus B dash का। तो ये वेरीफाइड आपके पास है। ऐसे ही जो इससे दूसरा दूसरा पार्ट है वो भी आपके पास क्या है, उसमें बस क्या बीच में माइनस आएगा, तो बाकी तो आप इसी प्रकार से करने वाले हो आपके पास, ठीक।
तो चौथा क्वेश्चन आपके पास है, देखिए आपके पास यहाँ पर देखा ए डैश, ए नहीं दिया है, उसका परिवर्त आव्यूह दिया और बी दिया है, और आपको क्या निकालना है, ए प्लस टू बी का होल डैश। देखो पर सबसे पहले जो हमें ज्ञात है वो है A dash equal to minus two three one और टू। मुझे बी डैश की आवश्यकता नहीं है, पर मुझे ए तो चाहिए यहाँ पर, ए प्लस टू बी चाहिए, ठीक है। तो ये ए है और बी दिया हुआ था माइनस वन ज़ीरो थ्री और टू। सबसे पहले मुझे यहाँ पर ए चाहिए, तो मैं पहले निकालूँ ए डैश से ए निकालूँ। देखो आपको मालूम है किसी आव्यूह के परिवर्त का परिवर्त ले लीजिए, कि मतलब दोबारा से ए, तो मुझे अगर ए निकालना है तो मुझे इस ए डैश का क्या निकालना पड़ेगा, डैश, मतलब minus two three one two का क्या करना है, परिवर्त लेना है। परिवर्त कैसे लेते हैं आपको मालूम है, पंक्ति को कॉलम बनाना है, मतलब इसकी जब पंक्ति जो है कॉलम बनेगी तो हो जाएगा माइनस टू थ्री वन और टू। तो इस प्रकार से मुझे क्या प्राप्त हो जाएगा, ए प्राप्त हो गया। उसके अलावा मुझे चाहिए टू बी भी, और टू बी क्या हो जाएगा, देखो टू बी मतलब सर टू से गुणा करना है बी को, ये था minus one zero three two. जब गुणा करेंगे तो आपको मालूम है कैसे गुणा करते हैं कि जो इसके जितने भी एलिमेंट है बी के वो सारे एलिमेंट किससे गुणा हो जाएंगे, टू से गुणा हो जाएंगे। तो आपके पास हो जाएगा माइनस टू ज़ीरो सिक्स और फोर। तो मुझे ए और बी प्राप्त हो गया, टू बी प्राप्त हो गया है। तो सबसे पहले मैं निकालूंगा A plus two B matrix, क्योंकि उसका ट्रांसपोज चाहिए ना, तो पहले ए प्लस टू बी निकाला जाएगा, मतलब minus two one three two में जोड़ देना है टू बी, मतलब ये ए है और ये क्या टू बी हो जाएगा, माइनस टू ज़ीरो सिक्स और फोर। जोड़ते कैसे हमें मालूम है कि आपके पास जो संगत अवयव हैं वो जुड़ जाते हैं, तो आपके पास हो जाएगा, क्योंकि सेम ऑर्डर के हैं तो ईजिली जुड़ जाएगा, तो आपके पास हो जाएगा देखो minus four one plus zero मतलब वन, ये हो जाएगा सिक्स प्लस थ्री मतलब नाइन, और ऐसे ही ये हो गया सिक्स। तो मुझे मिल गया ए प्लस टू बी प्राप्त हो गया, ये मुझे मिला ए प्लस टू बी। तो अगर मैं कहूँ ए प्लस टू बी का डैश निकालिए, यानी उसका परिवर्तन निकाले, तो आप इजीली निकाल सकते हैं, पंक्ति को कॉलम बना देंगे, मतलब माइनस फोर वन और ये हो जाएगा आपके पास, देखिए अगर गड़बड़ तो नहीं, और आपके पास देख लेना बस, ठीक है। तो जो भी आपके पास कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर वन इधर आ गया और नाइन और सिक्स, ये इस प्रकार से प्राप्त हो जाएगा बस, ठीक। तो पांचों क्वेश्चन का मैं आपको दूसरा भाग बता रहा हूँ, देखें तो इसमें आपके पास दो मैट्रिक्स दिए हैं ए और बी। यहाँ देखें तो आपके पास ये किस कोटि का है, ये है थ्री क्रॉस वन और ये है वन क्रॉस थ्री। तो इसके लिए प्रूफ करना है ए बी का whole dash equal to B dash into A dash हमें ज्ञात करना है आपके पास, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसके एल एच एस के लिए हम ए बी का होल डैश निकाल लेते हैं पास। देखो सबसे पहले हम निकालेंगे for given matrix ए एंड बी, हम निकालेंगे ए बी, यानी दोनों का प्रोडक्ट मतलब zero one two into one five और सेवन। प्रो, प्रोडक्ट पॉसिबल क्यों है? क्योंकि ये देखो ये थ्री क्रॉस वन का है तो ये वन क्रॉस थ्री का है, क्योंकि आपको मालूम है प्रोडक्ट के केस में हमके पास हमें देखते हैं कि इसके जो नंबर ऑफ कॉलम है वो इसके नंबर ऑफ रोज़ के बराबर होना चाहिए आपके पास, ठीक है। तो ये है आपके पास यहाँ पर वन वन। अब बात करते हैं कि जो प्राप्त मैट्रिक्स वो किसका होगा, तो वो होगा थ्री क्रॉस थ्री का। तो जो यानी रिजल्ट के रूप में मिलेगा वो किस कोटि का मिलेगा, थ्री क्रॉस थ्री का मिलने वाला। अब इसको निकालते भी देखो मल्टीप्लाई करना हमको आता है, तो मैं ज़्यादा डीप में नहीं, मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। देखो कैसे करते हैं, इसकी पहली पंक्ति को पहले पहले कॉलम से गुणा करो तो एक गुणा जीरो मतलब जीरो, फिर पहली पंक्ति को दूसरे कॉलम से गुणा करो तो ये भी जीरो, क्योंकि जीरो मल्टीप्लाई है, जीरो में से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। और पहली पंक्ति को तीसरे करेंगे तो ये भी जीरो, यानी पहली पंक्ति के रूप में क्या मिल रहे हैं, जीरो जीरो जीरो। अब क्या करना है, दूसरी पंक्ति को पहले कॉलम से, तो ये वन इंटू वन हो गया वन, फिर दूसरी पंक्ति को दूसरे कॉलम से ये हो गया one into five and five, और वन इंटू सेवन हो गया सेवन। तो देखो मैंने पहले क्या किया, पहले कॉलम पहली पंक्ति को इसके पहले पंक्ति से तो ये जीरो है, फिर पहली पंक्ति को दूसरी पंक्ति दूसरे कॉलम से, और पहली पंक्ति को तीसरे कॉलम से तो जीरो जीरो। ऐसे आपके करें, दूसरी पंक्ति से क्या है, मैंने पहले पहली पंक्ति को, फिर दूसरी पंक्ति से दूसरे कॉलम से, और फिर तीसरे कॉलम से, तो मैंने आपके पास अब ऐसे ही तीसरी पंक्ति जो है इसकी एक ही, उसमें आपके पास एक अवयव है, उसको कैसे करना है, पहले पहले कॉलम से गुणा, तो टू इंटू वन कितना हो गया टू, ऐसे टू इंटू फाइव हो गया टेन, और टू इंटू सेवन हो गया फोर्टीन। तो ये मिल गया थ्री क्रॉस थ्री का ए बी, ये मुझे मिल गया ए बी। अब इसके एल एच एस में क्या निकालना था, एल एच एस कुछ और नहीं क्या था, ए बी का होल डैश था। तो यानी इसका परिवर्त निकालेंगे, तो परिवर्त कैसे निकालते हैं आपको मालूम है, यानी zero one two zero five ten zero seven fourteen का क्या करना है, परिवर्त निकालना है। तो परिवर्त निकालना तो हमको आता है, ट्रांसपोज के लिए क्या करते हैं, उसकी पंक्ति को कॉलम में बदल देंगे, यानी तो ये हो जाएगा पहली पंक्ति पहला कॉलम बन जाएगा, ऐसी दूसरी पंक्ति दूसरा, और तीसरी पंक्ति तीसरा कॉलम बन गया। ये इस प्रकार से हमने आपके पास सबसे पहले जो एल एच एस है उसको निकाल लिया आपके पास, ठीक है। तो मैंने एल एच एस निकाली। इसी प्रकार से आर एच एस निकालने के लिए पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, B dash into A dash, B dash और ए डैश निकालना पड़ेगा, जो हम इजीली यहाँ से निकाल सकते हैं। देखिए आपके पास क्या मिलता है। तो आर एच एस जो प्रूफ करना है उसके लिए मुझे बी डैश और ए डैश की आवश्यकता थी। देखो बी डैश मतलब जो बी आव्यूह है उसका परिवर्त, तो मैंने परिवर्त निकाल लिया, ये बी डैश हो गया। इसी प्रकार से ए डैश, तो जो हमें कैलकुलेट करना था वो था B dash into A dash, मतलब इन दोनों का प्रोडक्ट। तो ये था वन फाइव सेवन। अब ध्यान देना है जिस क्रम में दिया है आर एच एस वही है, क्योंकि वो प्रॉपर्टी आपके पास है, ए बी का होल डैश इक्वल टू होता है B dash into A dash. इसको हम वेरीफाइड कर रहे हैं इस प्रॉपर्टी को, ठीक है। तो ये इस प्रकार से मैंने ए बी का होल डैश तो निकाल लिया, अब मैं निकाल रहा हूँ B dash into A dash. तो पहले मैंने बी डैश निकाला और ए डैश निकाला, ठीक। तो तो ये आपके पास बी डैश और ए डैश। अब उनका जो आर एच एस में उसका प्रोडक्ट चाहिए, तो प्रोडक्ट के लिए क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो ये बी डैश और ए डैश है जीरो वन और टू। अब पहले देख लीजिए पास प्रोडक्ट पॉसिबल है या नहीं। तो देखिए ये किस कोटि का है, थ्री क्रॉस वन और ये है वन क्रॉस थ्री, क्योंकि ये आपके पास देखो कॉलम मैट्रिक्स ये क्या है, रो मैट्रिक्स है बस, ठीक है। अब प्रोडक्ट पॉसिबल क्यों है, क्योंकि इसमें जो नंबर ऑफ रो है, कॉलम है, वो इसके नंबर ऑफ रो के बराबर हैं, तो ये आपके पास इसका प्रोडक्ट पॉसिबल है। और जो रिजल्ट के रूप में मैट्रिक्स मिलेगी उसको देखें तो किस कोटि की होगी, इसमें रो की संख्या, इसमें कॉलम मतलब थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स मिलने वाला है। अब मल्टीप्लाई करना हमको आता है, तो देखते हैं मल्टीप्लाई करके क्या प्राप्त होता है। तो देखो कैसे मल्टीप्लाई करते हैं हम। बी डैश की जो पंक्तियाँ हैं उसको ए डैश के कॉलम में से गुणा करेंगे। तो ये पहली पंक्ति ये है, इसका पहला कॉलम ये है, तो ये हो जाएगा वन इंटू जीरो मतलब ज़ीरो। फिर वन पहली पंक्ति दूसरे कॉलम से गुणा, वन इंटू वन मतलब वन। फिर पहली पंक्ति तीसरे कॉलम से तो टू। इस प्रकार से मैंने इसकी पहली पंक्ति को इसके तीनों कॉलम से गुणा करके प्राप्त किया। ऐसे करना है दूसरी पंक्ति और तीसरी पंक्ति के साथ भी करना है, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू जीरो हो गया ज़ीरो, फाइव इंटू वन हो गया फाइव और फाइव इंटू टू हो गया टेन। ये पूरा दूसरा। ऐसे ही तीसरे के साथ करेंगे तो ज़ीरो सेवन और फोर्टीन, तो ये आया B dash into A dash. तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये मान वही आपके पास है जो हमारे पास क्या आया था, ए ए प्लस बी के होल डैश के। देखो ए प्लस बी का होल डैश भी हमें प्राप्त हुआ है zero zero one one five seven और टू टेन फोर्टीन, और यही वैल्यू हमें किसे मिल गई है, B dash into A dash. तो हमने क्या वेरीफाइड किया, सो ए बी का होल डैश इक्वल टू हमें से क्या होता है, B dash into A dash. तो ये आपके पास प्रॉपर्टी एज ए प्रॉपर्टी आपके पास लिखाई गई है, तो वो हमने यहाँ पर वेरीफाइड कर दी आपके पास, ठीक है। तो ये था आपके पास एक्सरसाइज जो 3.3 है उसके कुछ क्वेश्चन मैंने आपके पास बताए, जो इंपॉर्टेंट थे वो बताया, और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो इससे मिलते जुलते हैं जो आप इजीली कर सकते हो, ठीक। तो नेक्स्ट वीडियो में आपके पास जो इसके बाकी बचे हुए क्वेश्चन हैं वो मैं आपके पास कंप्लीट कराऊंगा आपके पास, ठीक, ओके।